आपको अपना सिर उत्तर की ओर क्यों नहीं रखना चाहिए? मान लेते हैं, आपको पता है कि पृत्वी में एक उत्तरी ध्रोव है और एक दक्षनी ध्रोव है, यानि ये चुम्बकी केंद्रे और आप ये भी जानते हैं कि धर्ती के पूरे भूखंड, पूरे महाध्वीब, धीरे धीरे उत्तर की ओर खिसक रहे हैं, वो चल रहे हैं, आप जानते हैं? भूवी ग्यान से आप कम से कम ये तो जानते ही हैं कि सारे भूखंड खिसक रहे हैं, हिमालय की परवत श्रेणिया कैसे बनी, हिमालय परवत, मानसरोवर, आपको मानसरोवर में समुद्र की सीपिया मिलेंगी, क्योंकि किसी वक्त वो समुद्र के लेवल पर थी, आज ये 15, 16,600 फुट की उचाई पर है, तो ये जील वहां कैसे पहुँची? एक समय ये समुद्र के लेवल पर थी, और आज वहां पहुँच गई है, क्योंकि असल में पूरा भारती उप महाद्वीब सेंट्रलेशन प्लेट से टकरा रहा है, और इसी वज़े से हिमालय के पहाड एक टकराव के कारण, आपने कारों का धेर लगना देखा है, बस वैसे ही है, भारत भी टकरा रहा है, भारत हर साल लगभग 1.2-3 सेंटिमीटर छोटा हो रहा है, मुझे बिलकुल सही आकड़ा नहीं पता, लेकिन ये लगभग उस रेंज में है, हर साल भारत 1.2-3 सेंटिम के रहा है, क्योंकि उत्तरी ध्रूफ का चुम्बकी आकरशन धीरे-धीरे सारे भूखंडों को उपर खींच रहा है, तो इतना विशाल चुम्बकी आकरशन जिस से महाद्वीप उपर खिसक रहे हैं, उस तरह का चुम्बकी खिचाव लगातार पूरे गलोब में कायम है, करेंगे, तो इसका मतलब यह आपके खून का एक महतुपूर्ण हिस्सा है, हाँ, तो अगर आपके शरीर में आयन तैर रहा है, और मैं आपके सिर पर एक शक्तिशाली चुम्बक लगा दूँ, तो हो सकता है कि धीरे-धीरे खून उस दिशा में जाने लगे, है ना, मान ली कि यह चुम्बक बहुती शक्तिशाली है, तो यह खून को धीरे-धीरे उपर खींचने लगेगा, क्योंकि खून में आयरन मौजूद है, आपके शरीर की सनरचना ऐसी है, कि आपका दिल, जो सर्कुलेशन सिस्टम का पंपिंग स्टेशन है, वो तीन चौथाई उपर की ओ बहुती होнуть वे तेन चौवतान गाव एं 나 के बीचो बीच, चुम्कि गुरुत्वाकर्शन की उल्टी दिशा में पंप कर्ना मुश्किल हैं, और गुरुत्वाकर्शन की दिशा में में पंप करना आसान है, तो यह यहां है, आम तोर पर जो भी खून की नसे नीचे की ओर जा रही हैं, वो मोटी हैं, और जो नसे ऊपर की ओर आ रही हैं, वो काफी पतली हैं, यहां तक पहुंचते पहुंचते, वो लगभग बाल की तरह पतली हो जाती हैं, इतनी बारीक, कि आपके मस्तिश्क का सर्कुलेशन सिस्टम ऐसा है, कि अगर उसमें एक भी बून ज्याद सासंतुलन है, क्योंकि दिल गुरुत्वाकर्शन के प्रतिरोध को ध्यान में रखकर पंप कर रहा था, अब अचानक गुरुत्वाकर्शन का प्रतिरोध नहीं रहा, आप इस तरह हो गएं, और अब आप अपना सर उत्तर की ओर कर लेते हैं, धीरे धीरे खून आपके मस्त की ओर खिंचता है, तो एक चीज जो आपके साथ हो सकती है, वो ये कि आपको अच्छी नीन ना आए, अगर आप अपना सर उत्तर की तरफ करके सोते हैं, तो आपकी नीन खराब हो सकती है, हर किस्म के सपने आ सकते हैं, अगर आपके उम्र ज्यादा है, तो हो सकता है कि आप आपको स्ट्रोक हो जाए, या आप नीन में मर सकते हैं, ऐसा बिलकुल संभव है, ऐसा नहीं है कि आप एक दिन सोए तो आप मर जाएंगे, हर रोज, हर रोज, हर रोज, अगर आपका बिस्तर उसी तरह लगा हुआ है, कि आप अपना सिर उत्तर की ओर रखते हैं, तो आप मु बस आपकी नीन्द शांत हो सकती है, या बुरे सपने आ सकते हैं, या दिन के दोरान आप अजीब हरकते करेंगे, तो तमाम चीजें होंगी, क्योंकि मस्तेश्क में अधिक सर्कुलेशन हो रहा है, जब इसे नहीं होना चाहिए, सिर्फ इसलिए, क्योंकि सोते समय आपने अ सिर्फ उत्तर की दिशा में रख सकते हैं, उत्तरी गोलार्द में आप अपना सिर्फ उत्तर की और मत कीजिए, आप एक सुई की तरह गोल घूम सकते हैं, पूर्व सबसे अच्छा है, उत्तर पूर ठीक है, पश्चिम भी ठीक है, दक्षन कोई और चारा न हो तो उत्तर में बिलकुल नहीं